बहुत सारे बच्चे जिनके एग्जाम्स हैं जनवरी 2025 में, वो लगातार पूछ रहे हैं कि सर अब सितंबर का एग्जाम तो हो चुका, बताओ कि अब जनवरी 2025 में कौन से टॉपिक्स हैं जो हमें करके जाने हैं, किन टॉपिक्स पर हमें ज़्यादा फोकस करना है, अगर हम अपने पास कोई स्ट्रेटजी बनाना चाहें तो वो स्ट्रेटजी कैसे बननी चाहिए। देखिए दोस्त, जनवरी 2025 के लिए आपके पास बहुत ज़्यादा समय नहीं है, तुरंत शुरू हो जाना चाहिए। ये इंतजार मत करना कि हाँ ठीक है हम पहले सितंबर वालों का रिजल्ट देख लें, वो कैसा रिजल्ट आया, फिर तैयारी शुरू करें। तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि आपके लिए बहुत कम टाइम है और आपके पेपर में जनवरी 2025 में एक बड़ा चेंज आने की संभावनाएं हैं। मैं उस चेंज के बारे में भी इस वीडियो के अंत में डिस्कस करूंगा कि वो चेंज क्या आ सकता है और आपके रिजल्ट को कैसे वो अफेक्ट कर सकता है, क्योंकि ऐसी बातें सीए इंस्टीट्यूट में हो रही हैं। तो पहले स्टार्ट करते हैं आपके साथ। सबसे पहले आपके मन में क्वेश्चन आता है कि सर हमें किन टॉपिक्स को करना चाहिए, पहले किन टॉपिक्स को करना चाहिए। तो मैंने आपके लिए एक लिस्ट बना रखी है जो कि based on the institute's weightage as well as past paper, जो भी सितंबर में हुआ, जो मई में हुआ, और प्रोबेबिलिटी उन टॉपिक्स को देखते हुए कि क्या लगता है हमको, उस पर बेस्ड मैंने आपके एक टॉपिक की लिस्ट बनाई है, जिनमें से मुझे लगता है कि जो ये टॉपिक्स आपके सामने लिखे हुए हैं, इन टॉपिक्स में से 60 प्लस मार्क्स आपके आने चाहिए। प्रिपरेशन ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट से हमेशा स्टार्ट करना, क्योंकि ये टॉपिक सबसे पहले आपको पढ़ना है। जब तक आप इस टॉपिक को पहले नहीं पढ़ेंगे, आपके बड़े सारे टॉपिक इस पर डिपेंडेंट है। <clears throat> ब्रांच को छोड़कर बाकी सभी टॉपिक्स में इसका कहीं ना कहीं यूज है, ब्रांच को छोड़कर। इसका मतलब आप कुछ भी पढ़ेंगे तो आपको ये टॉपिक पहले आना चाहिए। तो आपका नंबर वन टॉपिक होना चाहिए प्रिपरेशन ऑफ फाइनल अकाउंट, पहले इसको करना। हमारा ये <clears throat> क्लासेस पूरी की पूरी यूट्यूब पर अवेलेबल है, आप जाकर यूट्यूब पर हमारे पास ये प्रिपरेशन ऑफ फाइनल अकाउंट्स को उठाना और पूरा 10 क्लासें हैं, तसल्ली से कराया हुआ है पूरी प्रैक्टिस के साथ, आप उस टॉपिक को तैयार करना। इसके बाद नंबर 2 पर टॉपिक आपको करना चाहिए इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन, जो आपका मोरल और कॉन्फिडेंस हाई कर देगा, जिनमें कोई ज्यादा दिक्कत नहीं है, लेकिन बहुत सारे क्वेश्चंस हैं। इसके लिए यदि आपने हमारी क्लासेस ले रखी हैं तो जो क्वेश्चन बैंक आपने आपको दे रखा है उसी को ही करना है। और अगर आपने हमारी क्लासेस नहीं भी ली हैं तो आप इंस्टीट्यूट का स्टडी मटेरियल में जो क्वेश्चन बैंक है, जो आपके पास स्टडी मटेरियल का क्वेश्चंस है, आप उनको सॉल्व कर लें, वो भी बहुत सफिशिएंट है। फिर आपको स्टार्ट करना चाहिए अपना एक मेजर टॉपिक जो कि अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 14 है, अकाउंटिंग फॉर अमेलगमेशन, जिसके अंदर बहुत प्रैक्टिस की आवश्यकता है। और इसके अंदर भी ऑफ कोर्स स्टडी मटेरियल से भी किया जा सकता है और हमारे क्वेश्चन बैंक से भी किया जा सकता है। इसमें कोई चेंज नहीं है, यानी कि आप अपना नॉर्मल तरीके से तैयारी शुरू कर दें। अगले टॉपिक का नाम है consolidation of subsidiary with parent, और ऑफ कोर्स अकाउंटिंग फॉर इसमें ही आ जाएगी आपके एसोसिएट की भी और जॉइंट वेंचर्स की भी। जॉइंट वेंचर थोड़ा सा आपकी बार ज्यादा इंपॉर्टेंट लग रहा है, यानी उसके ऊपर कुछ क्वेश्चंस हो सकते हैं पूछे जाएं। मे बी बड़ा क्वेश्चन ना करके छोटे क्वेश्चन को पूछा जा सकता है कि एक छोटा क्वेश्चन आपसे उसमें एड ऑन करके डाला जा सकता है।
इसके अलावा <clears throat> आपको अपने पास ब्रांच अकाउंटिंग तो करना ही चाहिए, क्योंकि ब्रांच एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, उसको अच्छे से करें और ये सबसे ज्यादा टाइम कंज्यूमिंग टॉपिक होता है, अच्छे से करके जाना, 10 नंबर तक का क्वेश्चन आने की पूरी पूरी संभावना है। बड़े सिंपल सिंपल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स हैं जो मैंने आपको इस बार ए लिस्ट में दिए हैं, जिनको मुझे लगता है कि इनमें से 10-12 नंबर के अकाउंटिंग स्टैंडर्ड पूछे जाने चाहिए। I S 1 है, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 5 है, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 11 भी है, 12 भी है, 28 भी है, 17 भी है, 24 भी है। यानी इनमें से क्वेश्चंस बहुत देखने को आपको इस बार मिल सकते हैं। बी लिस्ट के अंदर अगर हम आते हैं तो बी लिस्ट के अंदर आपके पास ये टॉपिक्स हैं, <clears throat> अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 3 है, 7 है, 10 है, 19 है, 20 है। एक टॉपिक जो कि बहुत ही थ्योरेटिकल सा है, conceptual framework along with application of accounting standard, इस पर भी सवाल आने के पूरे चांसेस हैं। इसके अलावा बायबैक इन्वेस्टमेंट के बड़े टॉपिक हैं, मैंने इस बार बी लिस्ट में डाले हैं। Of course they are important but not that much important. इनमें से छोटे-छोटे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, 2 4 5 नंबर तक के वो क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। इसके अलावा अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 2 है, 4 है, 9 है, 16 है और 29 है, ये भी पूछे जाएँगे आपको। बाकी सी लिस्ट के अंदर मैंने आपके टॉपिक डाले हैं जिन पर से बहुत कम मार्क्स के पूछे जाने चाहिए, फिर भी हमने उस सी लिस्ट को भी अपने पास रखा है। आपको अपने पास तैयारी कैसे करनी है, रिवीजन वीडियोस हर टॉपिक के हमारे यूट्यूब चैनल पर हैं। आपने उन रिवीजन वीडियोस को सबसे पहले देखना है। फाइनल अकाउंट के तो पूरे पूरे वीडियोस हैं, बाकी सब टॉपिक के रिवीजन वीडियोस हैं, तो आपने उनका रिवीजन वीडियो देखना है। फॉलोड बाय दैट जो क्वेश्चंस हैं वो आप इंस्टीट्यूट के स्टडी मटेरियल से कर सकते हैं या आप चाहें तो क्वेश्चन बैंक से भी कर सकते हैं। सितंबर 2024 में जो पेपर हुआ और मई 2024 में जो पेपर हुआ उसे जरूर एज अ मॉक टेस्ट आपको अटेम्प्ट करना चाहिए। इसके अलावा इंस्टीट्यूट के मॉक टेस्ट भी रिलीज किए जाएँगे और आरटीपी रिलीज किया जाएगा जनवरी 25 में। वो जब रिलीज होगा आपको वो भी जरूर करना चाहिए। यानी this is the basic strategy जो आपको फॉलो करनी है। और मैंने आपसे कहा था आपके एग्जाम के अंदर एक प्रोबेबल चेंज है जो हमको सुनने में आ रहा है कि इंस्टीट्यूट में डिस्कशन चल रही है, जिस पर हो सकता है वो कभी भी अनाउंसमेंट कर देंगे, चूँकि आपके, अ, लिए रेलेवेंट हो सकता है इसलिए बता रहा हूँ मैं। 40% marks may be now considered separately for MCQ and separately for descriptive। मतलब ये कि अगर आपने 40 नंबर लाने तो दोनों को जोड़ के 40 नहीं लाने। एमसीक्यू में 30% का पेपर है, उसके 40% यानी 12 नंबर आपके मिनिमम उसमें एमसीक्यू में होने चाहिए और 28 नंबर मिनिमम जो है वो डिस्क्रिप्टिव में होने चाहिए। ऐसी बातें चल रही हैं, मैं ये नहीं कह रहा ऐसा हो गया, ऐसी बातें चल रही हैं, बहुत जल्द ऐसा होने की संभावनाएँ हैं और जब ये आएगा तो इंस्टीट्यूट प्रोबेबली आपके एग्जाम से पहले इसको अनाउंस कर देगा। नहीं होता तो बड़ी अच्छी बात है, और अनाउंस हो जाता है तो आप अपनी तैयारी अकॉर्डिंगली रखना कि आपको इस बार कुछ स्ट्रेटजी में बदलाव करना पड़ेगा। जो बच्चे ये सोच रहे थे कि ठीक है हम एमसीक्यू कर जाएँगे अच्छे से और बाकी तो 10 नंबर ही लाने हैं, तो ऐसा ना होगा।
आपको इस चेंज की वजह से कुछ टॉपिक जरूर अच्छे से करने पड़ेंगे। अगर ऐसा चेंज आता है तो आपको कैसे इफेक्ट करेगा कि इन टॉपिक पर ज्यादा फोकस करना, अमेलगमेशन, ब्रांच, बायबैक और इंटरनल, इन पे ज्यादा फोकस करना। और मैं मान के चलता हूं कि शेड्यूल 3 का जो प्रिपरेशन ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स है वो टॉपिक तो आपने अच्छे से तैयार करा ही होगा। तो ऐसे में फिर ये आपका 40% वाला अगर रूल चेंज होता भी है तो आपको दिक्कत नहीं आएगी। अपने आप को उस श्रेणी में रखो कि आपको लाने ही 90 से ऊपर नंबर है, इसलिए आपको इस रूल से कोई फर्क नहीं पड़ेगा। फिर भी मैंने आपको बताया कि this can be the probable change जो आपको बाकी पेपर्स में भी इफेक्ट कर सकता है। ये चेंज अगर आएगा तो सभी पेपर्स में आएगा और सभी लेवल्स में आएगा। तो मुझे उम्मीद है आप अपनी प्रिपरेशन अब बहुत जल्द स्टार्ट कर देंगे और अच्छे से जनवरी 25 के अंदर आप अच्छे मार्क्स लेकर आए, इसके लिए पूरी मेहनत करेंगे। With this, thanks for watching this video. Stay blessed. Bye bye.